सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और उसके साथ बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। सो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ लेकर आई हूँ ढेर सारे धागे और ये मेरे ही सब्सक्राइबर्स के डिमांड पे ये मैं वीडियो लेकर आई हूँ कि हमारे पास इतने सारे थ्रेड्स होते हैं और इतने सारे फैब्रिक्स होते हैं, हमें समझ नहीं आता कि कौन से वाले कपड़े पे कौन सा वाला धागा यूज़ करना चाहिए। सो इसी के लिए आज की गाइड है, ठीक है जी। और आप ये वीडियो कैसी लगी जरूर से बताइएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से शेयर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको समझाती हूँ कि कभी भी आपको कुछ समझ ना आए ना, कोई सा भी कपड़ा है, एक मैं यूनिवर्सल बता देती हूँ कि ज़्यादातर सभी टाइप के कपड़ों पे हमारे ऐसे वाले थ्रेड लग जाते हैं और ये वाले थ्रेड है हमारे स्पन पॉलिस्टर। तो जो स्पन पॉलिस्टर के थ्रेड होते हैं, धागे होते हैं, ये आपके हर टाइप के कपड़े में लग जाते हैं। I hope अभी दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो SPUN spun polyester. जो हमारे वो वाले धागे होते हैं जैसे कि कॉटन के, वो आपके कई बार रंग गायब हो जाता है उनका, ये प्रॉब्लम हो जाती है कई बारी। और ये जो धागा है स्पन पॉलिस्टर ज़्यादातर समझ चल जाता है, वो कुछ समझ नहीं आ रहा, you can just go for this type of threads. और मैं चलिए आपको सभी के सभी धागों के बारे में पूरी 100% जानकारी देती हूँ जी। और चैट भी कीजिएगा कि आपको कैसा लग रहा है video. So type of thread use in different type of clothes, इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारा sewing thread के टाइप्स कैसे होते हैं। कुछ थ्रेड होते हैं हमारे कॉटन के ऑल पर्पस थ्रेड होते हैं, ज़्यादातर सभी कपड़ों में चलते हैं। लेकिन कॉटन के थ्रेड में प्रॉब्लम फ्रेंड्स ये आती है कि वो कभी कभी जो सा कपड़ा अगर खींचने वाला है तो वो भी टूट जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि हमारे जो कपड़े हैं उनमें से खचाव सा आ जाता है ना, ऐसा करके खिंचाव सा आ जाता है, तो वो प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि वो कहीं ना कहीं श्रिंक होने के चांस रहते हैं और इस टाइप का प्रॉब्लम उसमें हो सकता है। तो वैसे अगर कॉटन का देखा जाए तो आप यूज कर सकते हैं, उनको बोला जाता है कि ऑल पर्पस होगा। Yes, what to use then, आप ये वाला यूज कर सकते हैं। मैं आपको ये दिखा रही थी स्पन पॉलिस्टर, ठीक है। तो स्पन पॉलिस्टर वैसे ज़्यादातर हर जब भी कुछ भी समझना है हर टाइप के कपड़े में आप यूज कर सकते हैं। Then embroidery वाले जो थ्रेड होते हैं, ये धागे स्पेशल ही होते हैं जिनमें थोड़ा सा वो होता है, थोड़ा सा इसके अंदर शाइनिंग होती है, तो फिर आप वो वाले यूज कर सकते हैं वाले के लिए। मैं अभी सारे धागों के टाइप दिखाऊंगी। और फिर आता है कॉटन परले। जो कॉटन परले है ये बेसिकली यहाँ पे कट वर्क वगैरह करने के लिए ज़्यादा काम आता है। फिर टैटिंग कॉटन होता है, ये काफ़ी सूट करता है फाइन लिनन के लिए। लिनन के लिए टैटिंग कॉटन होता है। जो मैं ये स्पन पॉलिस्टर भी बता रही हूँ, ये मिक्स होता है, इसमें कॉटन और पॉलिस्टर मिक्स होता है।
क्विल्टिंग करने के लिए हैवी फिनिश वाले जो कपड़े होते हैं, जैसे कि हम रज़ाई या फिर इस टाइप के कपड़े के लिए कुछ बनाते हैं, तो फिर आप क्विल्टिंग थ्रेड उसके लिए ले सकते हैं। पॉलिस्टर वाला जो मैंने बताया ये इसके अंदर कॉटन और पॉलिस्टर मिक्स होता है, इसलिए आप ये ज़्यादातर यूज़ कर सकते हैं। बल्कि अगर आपका कपड़े में आप गोल गोल तरीके की खिंचाव वाली सिलाइयाँ दे रहे हैं तब भी ये वाला यूज़ हो सकता है, ठीक है, स्पिन पॉलिस्टर, क्योंकि ये मिक्स होता है और इसके अंदर लचीलापन होता है, ये मिक्स मतलब चेंज भी हो सकता है। And then heavy duty threads होते हैं यहाँ पे कुछ। हैवी ड्यूटी मतलब छोटी छोटी फर्निशिंग करने के लिए मिक्सचर होता है इसमें कॉटन का भी और पॉलिस्टर का भी। ये वाले थ्रेड्स भी आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं। रियॉन थ्रेड जो होते हैं इसकी एम्ब्रॉयडरी में यूज़ किया जाता है, एम्ब्रॉयडरी में यूज़ किया जाता है। हेलो जी, नायलॉन वाले यूज़ किए जाते हैं लाइट टू मीडियम वेट में, मतलब हल्के फैब्रिक में लाइनॉन यूज़ करते हैं। हैवी वाले में करोगे तो वो टूट जाएगा। सिल्क जो है ये काफ़ी एम्ब्रॉयडरी के लिए अच्छा माना जाता है, जो कि आपको एक ट्विस्टेड फिनिश भी देगा, इसलिए। Then वूल वाला जो होता है थ्रेड, ये आप ऊनी कपड़ों के लिए यूज़ करते हैं। इनविजिबल थ्रेड्स जो होते हैं ये फिनिशिंग देते हैं आपको, ताकि आपने देखा होगा कुछ थ्रेड होते हैं तार वाले, वायर वाले, तो वो आपको फिनिशिंग देते हैं जब आप पीको कर रहे हो या फिर आपको एकदम इनविजिबल चाहिए तो वो आप चीज़ देख सकते हैं, ठीक है। और मेटालिक थ्रेड होते हैं जैसे जो कि गोल्डन कलर के आते हैं, एंकर थ्रेड होते हैं सिल्वर कलर के, कॉपर कलर के, आपने देखा होगा वो मेटल वाले, वो भी आपके डिजाइनिंग के लिए काम आते हैं। और अभी आगे दिखाती हूँ मैं। शेयरिंग थ्रेड होते हैं। शेयरिंग थ्रेड एक्चुअली बहुत ही बारीक पतली सी इलास्टिक होती है, पतली वाली इलास्टिक होती है, वो शेयरिंग करने के लिए यूज दी है। मैंने भी ये देखो, मैंने जो आज ड्रेस पहना है ये इलास्टिक से शेयरिंग हुई है इसमें, आप देख पा रहे हो। ये वाली शेयरिंग मैंने करनी भी सिखाई है, ये इलास्टिक से होती है जो कि स्ट्रेचेबल होता है। तो इस टाइप की शेयरिंग भी आप कर सकते हैं। I hope आप समझ पा रहे हो कि बच्चों की डिजाइनिंग में होता है, नेक पे आजकल शेयरिंग चल रही है, तो वो आप वेस्ट एरिया कमर के जो आती है फिटिंग, जैसे शेयरिंग अगर कहते हैं तो इसमें कमर की फिटिंग बहुत प्यारी आ जाती है। तो इस तरीके की ड्रेसेस के लिए, बच्चों के ड्रेसेस के लिए आप शेयरिंग वाला थ्रेड यूज कर सकते हैं। इसको एक्चुअली बहुत बारीक इलास्टिक होती है। इसको कैसे यूज करना है वो मैं बता देती हूँ। जो हमारी बॉबिन होती है ना, उसमें लूज लूज भी नहीं होना चाहिए, ना ही टाइट होना चाहिए, ठीक ठीक होना चाहिए, मतलब ऐसे देखने में एकदम से लूज ना हो जाए। बॉबिन में भरते हैं हम और फिर नॉर्मल silai लगा देते हैं उसका बखिया बड़ा करके, तो आप शेयरिंग ड्रेस भी स्टिच कर सकते हैं। इसकी फिटिंग बहुत मस्त आती है। आगे बताती हूँ मैं फ्रेंड्स कि कॉटन का थ्रेड यूज होता है, कॉटन डेनिम नाइट के लिए, पॉलिस्टर का, इन सभी का कपड़ों के लिए यूज हो सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स हमें पता है कि हम बाजू की गोलाई देते हैं तो उसमें ऑफकोर्स वो स्ट्रेची वाला आ ही जाता है। आप सोचो कि जब हम ये बाजू की गोलाई देते हैं तो इस बाजू की गोलाई के अंदर हमें गोल कप silai करनी है और वो हिस्सा स्ट्रेचेबल हो जाता है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? जब हम तिरछे कपड़े पे सिलते हैं तो वो बायस्ड होता है, वो स्ट्रेच होता है, तो उसके लिए फिर आपका पॉलिस्टर वाले थ्रेड ज़्यादा बेटर रहते हैं।
ठीक है। नायलॉन सिंथेटिक के लिए एम्ब्रॉयडरी वाले यूज़ किए जाते हैं, जैसे डेकोरेटिव वर्क करना है उसके लिए। मेटालिक एक कलरफुल इफेक्ट अगर ऊपर से डिजाइनिंग देनी है तो उसमें यूज़ किए जाते हैं। हैवी ड्यूटी वाला भी आप ज़्यादातर सभी में यूज़ कर सकते हैं, बॉबिन के अंदर ही इनको डालते हैं। खैर, सो थ्रेड आपको कुछ इस तरीके से दिखते हैं, जैसे कि मेरे पास ये थ्रेड है, है ना, तो इसी तरीके से आपको ये स्पूल थ्रेड इसको बोलते हैं। एक्चुअली ऊपर वाला, ऊपर और नीचे ज़्यादा होता है, इसको स्पूल थ्रेड बोलते हैं। अगर आपने कभी थ्रेडिंग कराई हो तो उन लोगों का स्पूल थ्रेड होता है, आपने देखा होगा ऊपर भी होता है और नीचे भी होता है प्लास्टिक। जो हम लोग यूज कर रहे हैं, हम कॉप यूज कर रहे हैं, हम लोग ये silai में यूज कर रहे हैं कॉप। अगर आप ओवरलॉक करने के लिए यूज करते हैं तो आप कोन यूज करते हैं ज़्यादातर, या विकोन यूज करते हैं, we type का होता है। कंटेनर थ्रेड भी होता है जो किसी चीज़ के अंदर होता है, और ऐसे वाला थ्रेड भी होता है जो कि बहुत मोटे होते हैं, कैकून थ्रेड। ये हैवी वर्क के लिए यूज़ किए जाते हैं या जीन्स वगैरह के लिए भी यूज़ किए जाते हैं। प्री वाउंड बॉबिन भी होती है। अब फ्रेंड्स ये देखो, हमारा ये है कॉटन का थ्रेड, ये कॉटन का थ्रेड है। सो उसके बाद पॉलिस्टर है। पॉलिस्टर सभी पर्पस के लिए यूज़ होता है, ऑल पर्पस के फैब्रिक के लिए पॉलिस्टर आप यूज़ कर सकते हैं। एंड सिल्क थ्रेड होते हैं जो कि मेनली आपके सिल्क के फैब्रिक में होंगे, लेकिन हल्के हल्के फैब्रिक में होंगे। ये इलास्टिक थ्रेड है, इनमें हल्की सी इलास्टिक ऑलरेडी होती है, ठीक है। और एम्ब्रॉयडरी करने के लिए हम ये शाइनिंग वाले थ्रेड लेते हैं जिससे एम्ब्रॉयडरी हो सके, इनको एम्ब्रॉयडरी थ्रेड बोलते हैं। I hope दिखाई दे रहा है, यस। और बटन लगाने के लिए हम कोई भी थ्रेड यूज कर सकते हैं। एक्चुअली ये रहे मेटालिक जिसमें शाइनिंग होती है, मेटालिक थ्रेड हम डिजाइनिंग के लिए यूज करते हैं। और ये है आपके serger thread. Serger thread mainly आप यूज करते हैं जब हम ओवरलॉक वगैरह कर रहे होते हैं तब, ठीक है जी। आज तो मैंने आपको खूब सारी जानकारी दी है और अभी जानकारी खत्म नहीं हुई है। अभी मैं आपको दिखाना चाहती हूँ टाइप ऑफ फैब्रिक, जैसे फैब्रिक होते हैं कि इसमें कैसे कैसे यूज करने चाहिए। तो फ्रेंड्स कॉटन के फैब्रिक में आप लोग कॉटन का भी यूज कर सकते हो, स्पुन पॉलिस्टर वगैरह भी यूज कर सकते हो, वेलवेट, वैसे तो ये एक ऑल पर्पस मैंने बता ही दिया है, ठीक है। सिल्क के लिए सिल्क का यूज़ कर सकते हो। अगर सिल्क का थ्रेड स्पेशली नहीं मिल रहा है तो अगेन आप ये पॉलिस्टर वाला बिना देखे किसी में भी लगा देना, टेंशन की बात नहीं है। और जो ऊनी कपड़े होते हैं, ऊनी कपड़े के लिए आप वुलन थ्रेड भी आते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं, कॉटन के थ्रेड भी यूज़ कर सकते हैं और ये पॉलिस्टर के भी यूज़ कर सकते हैं। डेनिम के लिए हैवी ड्यूटी पॉलिस्टर यूज़ किया जा सकता है और नॉर्मल थ्रेड भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक और टिप मैं आपको देना चाहती हूँ कि अगर आप किसी भी कपड़े में थ्रेड बार बार टूट रहा है, धागा टूट रहा है, इसका मतलब हो कि पुराना हो चुका होगा, तो उसको ज़रूर से चेंज कर लीजिएगा। और अगर आपका धागा बार बार खिंच रहा है, आपका स्ट्रेचेबल फैब्रिक है, वहाँ silai नहीं हो रही, तो उसके नीचे और उसके ऊपर पतली पतली न्यूज़पेपर की पट्टियाँ काट लीजिए और उसको लगा के silai कीजिए। तो ऐसे करके आप अपनी silai को बचा सकते हैं, जिससे कि आपका कपड़ा सही हो जाएगा। और कई बार हमने देखा है कि कपड़े खिंच जाते हैं, तो खिंचाव के लिए आप क्या करेंगे, मैं आपको समझाती हूँ।
जैसे मान लीजिए कपड़े यूँ खिंच से जाते हैं और उसके अंदर इकट्ठापन आ जाता है, तो आप एक बार धागा चेंज करके स्पून पॉलिस्टर वाला धागा यूज़ करके देखिए, और दूसरी बार आप उसको एक बार ऐसा खींच दिया करो और फिर उसके बाद उसके ऊपर दोबारा से silai लगाया करो, तो उसका खिंचाव ठीक हो जाता है। ओके जी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा आपके साथ वीडियो बना के। आप ज़रूर से कमेंट कीजिएगा कि आज की इन्फॉर्मेशन आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, एंड अपने सभी फ्रेंड्स को, सभी फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Nia Imagination में रेगुलरली वीडियो डाल रही हूँ, make sure to attend. Thank you so much and have a nice time. मिलते हैं जल्दी आपसे। आपने ढेर सारे प्यारे प्यारे कमेंट जरूर कीजिएगा।